एलो फ्रेंड आजम बनाएंगे तुरेई की बहुत ही मज़ेदार और टेष्टी रेसपी बिलकुल नह तरीके से बनाए है और इसके साथ हमने बनाया है घीजीरा राइस खाने में बहुत ज्यादा टेष्टी आता है इसका कॉमिनेकरसन हमने बहुत अच्छे से रखा है तो जरूर ट्राय करें तो चलिए बना लेते हैं तो यहां पर हमने सबसे पहले तुरही लिया है फ्रेस है अच्छे से धो लेंगे फिर उसके बाद हमें इसे पीलर से पील कर इकशल करें वस्तों करें जो जोड़ी नेता है तो इस दो सारे काट करके तयार कर लेना है बस इस तरह किया कर एकशल करma लेंगे इसकी रस्प बनाने के लिए हमने प्याज ले लिया है, दो छोटे पीसे में दिंबारी कटल कर लिया है, लसन ले लिया है, दो हरी मिर्च, फिर उसके बाद दो ठमाठर, यहाँ पर हमने दाल ले लिया है, मसूर की दाल है, आप कोई भी दाल ले सकते हैं, जो आपको पसंद हो, तो अब चलिए रेस्पी बना लेते हैं, तो यहाँ पर लेंगे हम कडाही, कडाही में अच्छे से रख देंगे, गरम हो जाए, तो इसमें डालेंगे मस्टूड आल, आप कोई भी ले सकते हैं, जो आपके घर में पसंद हो, जो आप खाते हो, अब यहाँ पर हम डालेंगे, हाफ टेबली स्पून से भी हाफ, हमने जीरा डाल है, जीरा अच्छे से क्रेंकल हो जाए, इसके कलर चेंज हो जाए, तो हम यहाँ पर हींग डाल देंगे, हींग का इसका तड़का लगाएंगे, तो बहुत ज्यादा इसमें टेस्ट अच्छा आता है, हींग का तो ज़रूर लगाए, यहाँ पर जो हमने लासन कटकर के रख है था, वो एड़ कर देंगे, अच्छे से लाशन भून जाए, तो यहाँ पर हम पांस अच्छा डाल देंगे, करीपत्ता, करीपत्ता ओप्सनल है, आपके पर घर है, तो डालिए वनना इसके भी करते हैं, लेकिन करीपत्ता डालने से क्या होगा, यह बहुत ही टेस्टी त को भी अच्छा रखता है, मेंटेन रखता है, तो यहाँ पर हमने जो बारी करके प्याज रखा था, बस वो एड़ कर देंगे, प्याज को हमें सुनहरा होने तक भून लेना है, जब प्याज में अच्छे से कलर चेंज हो जाएगा, तो यहाँ पर हम एड़ कर देंगे, कु बस इतना ही हमें मसाला एक करना है और अच्छे से प्याज और मसाले को भून लेना है प्याज और मसाला 사 measures भून करके तैयार करना है जब प्याज मसाला हम ठू recruja भून जा तो यहां उसको पियुद्धिया था, उसको प्यूरी एक कर देंगे तो जेएं do नियुक्स करेंगे अपर i months मुष्ट करेंगे आभ लेंगे सबक्राय केरा दो dewाइप ₹ ट्रहां बाद करेंगे आर नो ध्यूक्से करेंगे तुरे कह çू भोलत करेंगे। तब ही टेस्ट अच्छा आता है तो ध्यान रखिएगा कडाही आप मोटे तलवे की ही लें ताकि पकने में ये लगे ना मतलब जब हम ये रेस्पी बनाएं तो ये नीचे लगे ना तो इस तरह से हमें 2-3 मिनद तक इस तरह से भून लेना है तो आप देख सकते हैं हमने अच हमने जिसमें डाल रिखा था जिस बाउल में उसी बाउल से हमने दो ग्लास पानी एट करके इसे एक मिनद तक हमें लो फ्लेम में कुक करना है फिर उसके बाद चेक कर लेंगे फिर इसे हम ढख करके 15 मिनद तक लो फ्लेम में छोड़ देंगे जब 15 मिनद हो जाएगा फिर ह हमें देखिए सब्जी बन के तयार हो गई है अब इसे हमें क्या करना है एक मिनट तक और कोक करना है हाइफ लिम में तो इस तरह से चलाते रहेंगे अच्छे से मैस कर लेंगे एक मिनट तक हाइफ लिम में कोक कर लेंगे तो एक बार ये recipe friends जरूर ट्राय करें तो लीजे हमारी सब्जी बन के तयार हो गई है हमने बहुत अच्छे से पका लिया इसका texture आप देख सकते हैं अब इसमें क्या करें इसे थोड़ा सा spicy बनाने के लिए हमने यहाँ पर उपर से गरम masala डाल दिया है धनिया पत्ति हमारे हाँ खतब हो गई है तो आप उपर से धनिया पत्ति लाल करके गानिस कर सकते हैं तो इस तरह से सब्जी बनाए करीब यह सब्जी बनाने में आपको maximum 15-20 मिनट लग जाएंगे तो अब इसे हम रख देते हैं साइड में चलिए हम जीरा राइस बना लेते तो यहाँ पर हमने बासमती चावल लिया है करीब दो कफे अच्छे से वास कर लेंगे और फ्रेंट्स जब आप कुकर में चावल बनाया तो उसे 3-4 पानी वास करें ताकि इसका इस्टाच जो है निकल जाए इसमें मिटिया वगेरा है जो निकल जाए अच्छे से तो इस तरह से हमने धो करके तयार किया है तो अच्छे से इस तरह से धोएंगे हास की हेल्प से बढ़िया से मसल करके ताकि इसका इश्टाच बढ़ियां से निकल जाए तो हमने चावल रेडी कर लिया है अब प्रेशर कुकर लेंगे कुकर में हमने डाला है दो बड़े चमच घी आप रिफाइन ओयल में भी बना सकते हैं फिर उसके बाद हम यहाँ पर डाल दिये हैं साबुत खड़े मसाले जैसे कि दाल चीनी, लॉंग, इलाइची, बड़ी इलाइची, छोटी इलाइची, तेज पत्ता और थोड़े से लॉंग फिर उसके बाद जब अच्छे से मसाले हो जाएं यहाँ पर हम डाल देंगे जीरा जीरा बढ़ियां से क्रेंकल हो जाएं चटकने लगे फिर इसमें हम डाल देंगे चावल चावल को डालके हमें अच्छे से एक मिनट तक भूनना है बढ़ियां से इस तरह से चावल आप बनाएंगे तो बहुत ही बढ़ियां पर्फेक्ट खिला-खिला बनके तयार होगा तो एक बार इस तरह से जरूर फ्रेंट्स ट्राइक करें चावल रेसेपी बहुत ही चावल डालेंगे फिर उसके बाद हमने अधा बावल और डाला करीब हमने डेर बावल का पानी इस्तमाल किया है अब हमें क्या करना है लिए लगा के इसे हाई फ्लेम में एक सीटी आने तक कूप करना है फिर इसे फ्लेम को हम लो कर देंगे फिर दो सीटी आने देंगे जब सीटी आ जाएगा तो चावल पर्फेक्ट बना रहेगा तो हमें सीटी नहीं निकाल ली है सीटी अपने आप निकल जाएगी तो अब हम इसे चेक कर लेते हैं तो लीजे हमारा चावल भी बनके त्यार हो गया है अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज ज्यादा स करके बताए क्या अच्छा नहीं लगा वो भी कॉमेंस करके बताए ताकि मैं अपने वीडियो में सुधार कर सकूँ और आपने मेरे वीडियो से क्या सीखा वो भी कॉमेंस करके बताए तो आई होप आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज ज्यादा से ज्यादा लाली रेडी करके अपने फ्रेंस को खिलाई तो मिलते हैं कर और नई वीडियो नई रेस्पी के साथ तक तक लिए प्रक्यार किया हर हर महादेव